करेंगे तो आपका आपने चन्य में लर्न विद संजीव में तो आज से आप लोग मुझे पूरे स्क्रीन पे देखोगे ना कि छोटे से कॉर्वर पे देखोगे थोड़ा सा इंडियन जुआड करके वाइड बोर्ड का थोड़ा सा इंदिजाम कर दिया होके तो आप से मेरे अगर और कोई मुझे आनिमेशन से आप कुछ इग्जामपल्स देना होगा तो मैं यूस करूंगा अगर वह प्योड थरोटिकल बेस रहा तो हम लोग वह बोर्ड पे करेंगे ओके तो फिर स्वागत है आपका एक नहे एपिसोड में संडे का फंडा वाले सीरीज में आज ह कोई बोलते है 91 का तो वह कैसे निकलेगा अगर हम लोग जुनियर कॉलेज में हैं तो हमको एक लॉग टेबल या फिर लॉग बुक प्रोवाइड किया जाता है जो कि हम लोग यूज करके बोर्ड एक्जाम में ये चीज़ कर सकते हैं बाट अगर हम लोग कोई कॉम्पुट सबसे पहला मेथड क्या है फॉर्मुला मेथड अब यह फॉर्मुला मेथड क्या है तो यहां पर एक फॉर्मुला है मेरे पास a plus b is equal to root a plus minus b divided by 2 root a, ओके यह formula है, जिस formula से मैं किसी भी non-perfect square root निकाल सकता हूँ, किसी भी non-perfect square root में calculate कर सकता हूँ, कैसे calculate करेंगे, तो यह example से समझने कोशिस करते हैं, let us consider 55, okay, let us consider, एक root 55, consider करता हूँ, अब मैं क्या करूँगा, यह root 55 को break करूँगा, in the form of a plus minus b, okay, मतलब कोई भी दो number लेना है, जिसको मेरे को add करके, या फिर सपराग करके, मेरे को क्या मिलना चीए, मेरे को मिलना चीए 55, okay, अब important ध्यान क्या देना है, कि यह जो a है न, यह a मेरा perfect square root होना चीए, जो a है वो मेरा perfect square root होना चीए, okay, तो suppose कोर मैं इसको थोड़ा सा split करता हूं, इसको में लिख सकता हूं, like 49, 49 में में कितना add करूबा, तो 55 आएगा, plus 6, okay, 49 plus 6, तो अभी यह चीज़ को, मेरे को यह form में मिल गया, यह जो मेरा 49 plus 6 है, वो मेरे किस form में मिल गया, वो मिल गया, under root a plus minus b के form में, अब same यह formula में इस पर apply कर दूँगा, तो क्या मिलेगा मुझे, मुझे मिलेगा, nothing but root 49 plus, अगर plus है तो plus, अगर minus है तो minus, root 49, what is b, b is nothing but 6, 6 divided by, what is 2, 2 root a, तो क्या हो जाएगा, 2 root 49, what is 49 the square root, nothing but 7 plus 6 divided by, अगर मैं कट करना चाहूंते हैं, यह 3 जाहां, कट हो जाएगा, तो उपर क्या आएगा, 3 नीचे क्या जाएगा, 7, 7, 7 जा, 49, 49 plus 3, nothing but 52 by 7, this is nothing but your square root of 55, okay, so this is nothing but simple, हम लोग क्या कर सकते हैं, एक formula के वज़े से, एक formula के help से हम लोग क्या कर सकते हैं, square root calculate कर सकते हैं, कोई भी number आने तो, बट हम लोगो ध्यान यह देना है, कि हम लोग जब split करने हैं उस number को, तो उन में से कोई एक number हो, वो हमारा क्या हो, perfect square हो, क्या हो यह perfect square, अब यह अगर हम लोग अबसर्फ करेंगे तो यह जो प्रोसेस हो थोड़ा सा lengthy है, यह जो प्रोसेस हो थोड़ा सा lengthy है, बट इसको जतना हम लोग प्राक्टिस करेंगे ना, जतना हम लोग उसको बोलते हैं, जतना प्राक्टिस करेंगे उतना हमारी दिमार्क में बैठते ज अब में को पता है इस फॉर्म में में वो convert करना है तो 80 में एक अंडर रूट हो जाएगा विचीज नहीं बट 9 माइनस अब यहाँ पर माइनस करो तो माइनस क्या हो जाएगा मेरा d क्या है? d मेरा 2 है तो 2 divided by 2 into 9 में एक रूट ही जाएगा 2 to cancel 9 यहाँ पर आजागा 9 9 जा 81 minus 1 ओके तो क्या हो जाएगा 80 by 9 this is the answer ओके वीदिन सेकेंड हम लोग ने क्या किया with the help of this formula हम लोग ने calculate कर लिया square root किसका 79 का root 79 का हम लोग square root calculate कर लिया तो ऐसे हम लोग calculate करेंगे थोड़ा सबने आपको बलते हैं जितना जादा हम लोग अपने आपको घसेंगे न उतना ही जादा हम लोग क्या होएगे इसमें फास्ट होएगे यह होगा formula method इससे हम लोगा जो answer मिलता है वो perfect मिलता है क्या मिलता है perfect मिलता है अब इसके अलावा भी एक method है which is nothing but a tukka method okay मैं उसको क्या बोलता हूँ मैं उसको बोलता हूँ tukka method वो कैसे calculate करते वो देख लेते हैं ओक है कि अब तुकka method कैसे लगता है हम लोग सेंग्जाम्पल लेते हैं रूट 55 का हम लोग सेंग्जाम्पल लेते हैं रोट 55 का अब तुकka method में क्यों यूश करता हो जब कभी भी जब अगर को भी formula देखे और बहुत सारे तो इसलिए क्या करता हूं इसको इसलिए क्या बोलता हूं हम लोगो क्या निकालना है हम लोगो निकालना है रूट 55 अब इनके बीच का इनसे बड़ा और इससे छोटा पर्फेक्ट स्क्वार देख लो तो 49 नेक्स्ट इस 64 तो अगर मैं 49 और 64 के बीच का नंबर देखो तो वह आसपास कुछ आएगा 56 अब में को पता है इसका जो स्क् और इसका जो स्क्वार रूट होता है अब इन दोने के बीच का नंबर क्या है 56 मतलब इसका अंसर क्या होना चीज 7.5 बट हमारा क्या 55 तो हम लोग इसको लिख सकते है 7.4 तो डारेक्टी मैंने क्या कर दिया 55 के रूट को 7.4 अब यह 7.42 हो सकता है 41 हो सकता है 43 हो सकता है अगर हम लोग कोई competitive exam दे रहे हैं जहां पर मैंको बोला है कि perfect 55 का square root निकालो वो आंसर exact होना चीए तो यह method हम लोग को काम नहीं आने वाला तो यह method हम लोग को काम नहीं आने वाला है अब एक और चीज़ देख लेते हैं जब कभी भी बहुत बढ़ा number होता है सब्सक्राइब करते हैं वो नंबर which is nothing but 7256 एक नंबर सब्सक्राइब करते हैं तो इसको कैसे square root निकालेगे जब अभी भी ऐसा sum है यहां पर 55 के जागे क्या कर देता हूं मैं कर देता हूं 7256 इसको मैं convert कर देता हूं 7256 अब सेम चीज़ अब मैं इसको कुछ ऐसा लिख सब्सक्राइब कर देता हूं 7256 इंटो 10 रेस टू अब यह जो 10 रेस टू है वो रूट के बाहर चला जाएगा मुझे क्या मिलेगा मुझे मिलेगा 10 रेस टुवन यह 10 रेस टुवन आ गया अगें यहां पर क्या आ गया 72 आ गया कोई भी दो नंबर चूज करो इससे बढ़ अब देखने जाए तो नतिंग बड़ 64 इससे अबना देखने जाए थो नतिंग बड़ 81 अब इन दो लोगे बीच का आंसर यह थो आप सब्सक्राइब तो इसका जो स्कूर रूट आ जाएगा 85 अगें यह इसका परफेक्ट वैल्यू नहीं है यहां पर सब्स्टिट्यूट करेंगे ना तो हम लोग जब इसको पुरा सॉल्फ करेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा उसमें ज्यादा चेंजेस नहीं आएगा तो जब कभी भी आगर में को बोला रहे है कि में को बोड में सॉल्फ करना है तो हम लोग यह यूज करेंगे आपको स्क्वार निकाला आ गया रहेगा और यह बताना है कि आपने कौन सा मेथर्ड यूज क्या है या फिर आपने तुक्का वाला मेथर्ड यूज किया ओके तो आपको स्क्वार रूट निकाला आगे रहेगा अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो just like, share and subscribe आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.